प्रादेशिक समाचार एकांश भोपाल से प्रस्तुत है झाबुआ जिले की चिट्ठी। आलेख हरीश कुमार यादव, वाचक स्वर संयुक्ता बैनर्जी। झाबुआ जिले में पिछले कई वर्षों के बाद नवंबर में सबसे ठंडा मौसम रहा है। सुबह और शाम ठंड का असर तेजी से होने लगा। लोगों ने गर्म कपड़े पहनना शुरू कर दिए तो वहीं दूसरी ओर मौसम के ठंडा होने के कारण फसलों में पाला आने लगा है। सर्द हवाओं ने गेहूं की फसल में जान डाल दी है। ऐसा मौसम रबी की फसल के लिए बेहद मुफीद रहता है। पूरे एक महीने भी ऐसा मौसम रहा तो पैदावार में बढ़ोतरी के साथ ही गेहूं के रंग में चमक आ सकती है। झाबुआ जिले में भी गुजरात विधानसभा चुनाव का असर दिखाई दे रहा है। जिले से गुजरात आने वाले सात रास्तों पर कड़ा पहरा है। माना जाता है कि राजस्थान और मध्यप्रदेश के सीमावर्ती जिलों के रास्ते से शराब की तस्करी कर मतदाताओं को प्रभावित करने के प्रयासों की रोकथाम के लिए खास प्रबंध किए गए हैं। गुजरात में शराबबंदी के कारण तस्करी की आशंका ज्यादा रहती है। झाबुआ जिले से गुजरात के दाहोद जिले की सीमा लगी हुई है। यहां वोटिंग के अड़तालीस घंटे पहले से लेकर वोटिंग खत्म होने तक सीमा के तीन किलोमीटर के दायरे में आने वाले शराब की दुकानें बंद रखने का चुनाव आयोग ने आदेश दिया है। वहीं चुनाव आयोग ने झाबुआ जिले से गुजरात की सीमा पर सटे चौवन गांवों में तिरानवे बंदूक शस्त्र निरस्त किए हैं। संविधान दिवस सप्ताह के रूप में 26 जनवरी से 2 दिसंबर तक विधिक जागरूकता कार्यक्रमों का आयोजन किया जा रहा है। इसी कड़ी में कल शासकीय पॉलिटेक्निक महाविद्यालय झाबुआ में संविधान विषयक जागरूकता कार्यक्रम का आयोजन प्रधान जिला और सत्र न्यायाधीश झाबुआ मोहम्मद सैयदुल अबरार के मार्गदर्शन में किया गया। शिविर में वक्ताओं के माध्यम से छात्रों को संविधान प्रस्तावना का वाचन कराया गया। इस शिविर में स्टाफ और बड़ी संख्या में छात्र उपस्थित रहे। झाबुआ के बाजारों में धीरे धीरे कपास की आवक होने लगी है। इसके साथ ही जिले के साठ हजार किसान परिवारों की उम्मीद को पंख लगने लगे हैं। पिछले साल चौदह हजार रूपये प्रति क्विंटल के भाव से कपास मिल रहा था। माना जा रहा है कि आवक बढ़ने के बाद भाव बढ़ेंगे। झाबुआ जिले में करीब चौंतीस हजार हेक्टेयर में कपास का रकबा है। मध्यप्रदेश निर्वाचन आयोग द्वारा मतदाता सूची के संक्षिप्त पुनरीक्षण 2023 के अंतर्गत जारी दिशा निर्देश पर जिला कलेक्टर और जिला निर्वाचन अधिकारी रजनी सिंह के मार्गदर्शन में जिला स्वीप मतदाता जागरूकता सप्ताह के तहत पूरे जिले में विभिन्न गतिविधियों का आयोजन किया जा रहा है। जिला स्वीप कार्यक्रम के तहत विद्यालय और महाविद्यालय में अध्ययनरत छात्र छात्राओं को जिनका अभी मतदाता सूची में नाम दर्ज नहीं हुआ है, उन्हें मतदाता सूची में नाम जोड़ने के लिए प्रेरित किया गया। झाबुआ जिले में राष्ट्रीय नवजात शिशु सप्ताह 21 नवंबर से 27 नवंबर तक मनाया गया। हर बच्चे को जन्म से ही स्वास्थ्य और पोषण से भरपूर जीवन प्रदान करने की मंगल कामनाओं के साथ कार्यक्रम का शुभारंभ किया गया। आशा कार्यकर्ताओं के माध्यम से स्वस्थ शिशु और मां की देखभाल की गई तथा जन्म के समय बीमारी से पीड़ित बच्चों को उपचार प्रदान किया गया।
झाबुआ जिले में आयुष विभाग ने जन सामान्य को घर बैठे निःशुल्क इलाज की सुविधा देने के लिए आयुष क्योर टेलीमेडिसिन सुविधा उपलब्ध कराई है। नागरिकों को आयुष की तीनों विधाओं आयुर्वेद, होम्योपैथी और यूनानी का लाभ प्रदान किया जा रहा है। आयुष क्योर ऐप अब तक पचास हजार से अधिक नागरिकों द्वारा डाउनलोड किया जा चुका है। झाबुआ जिले में आयरन की कमी से होने वाले गंभीर स्वास्थ्य परिणामों और उपचार के बारे में जागरूकता बढ़ाने के उद्देश्य से आयरन डिफिशिएंसी अनीमिया जागरूकता सप्ताह 26 नवंबर से 2 दिसंबर तक मनाया जा रहा है। अनीमिया मुक्त भारत के माध्यम से सरकार जिले की लगभग 50 प्रतिशत आबादी तक पहुंच रही है। झाबुआ जिला प्रशासन द्वारा 28 नवंबर से 2 दिसंबर तक विभिन्न स्थानों पर कौशल और रोजगार मेलों का आयोजन किया जा रहा है। रामपुरिया और थांदला में कौशल और रोजगार मेले आयोजित किए गए, जिसमें SBI, life insurance, L and T constructions आदि कंपनियों के प्रतिनिधियों द्वारा विभिन्न पदों के लिए अभ्यर्थियों का चयन किया गया। झाबुआ जिले में युवा अभियान के अंतर्गत 18 वर्ष से कम आयु वर्ग के प्रतिभावान बालक बालिका खिलाड़ियों की पहचान और प्रोत्साहन देने के लिए परंपरागत देशी कबड्डी, खो खो कुश्ती, वॉलीबॉल, फुटबॉल और एथलेटिक्स को बढ़ावा देने के उद्देश्य से झाबुआ विकासखंड की मुख्यमंत्री कप प्रतियोगिता का आयोजन शासकीय महाविद्यालय खेल मैदान पर हुआ। विकासखंड स्तरीय प्रतियोगिता में झाबुआ विकासखंड के लगभग ढाई सौ खिलाड़ियों ने भाग लिया। झाबुआ जिले की चिट्ठी समाप्त हुई।